हेलो फ्रेंड्स तो अगर आप साउथ इंडियन खाना खाने के शौकीन हैं, जैसे कि इडली, सांभर, मेंदू बड़ा या उत्पम खाने के शौकीन हैं तो आपको ये चटनी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए, क्योंकि ये चटनी साउथ इंडियन खाने में चार चाँद लगा देती है, यानी कि उसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ कर के आता है। साउथ इंडियन खाना तो ऐसे भी बहुत अच्छा बनता है। तो आज मैं आपके साथ इस चटनी की रेसिपी शेयर करूँगी। तो इस चटनी के लिए हम इस्तेमाल करेंगे तो सबसे पहले मैंने लहसुन ले लिया है। आजकल मार्केट में नए लहसुन आ गए हैं तो उसके कारण ये बहुत ही ज़्यादा मोटे मोटे आते हैं तो मैंने चार ही लहसुन लिए हैं और मैंने इनको अच्छी तरीके से छील लिया है। और साथ ही में मैंने एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है, यानी कि आधा इंच अदरक का टुकड़ा भी लिया है। तो इसको भी मैंने रफली चॉप कर लिया है, क्योंकि चटनी के अंदर ये थोड़ा सा मोटा मोटा ही इस्तेमाल होगा, क्योंकि हम इसको बाद में पीस लेंगे। और साथ में मैंने ले लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज और उसको भी मैंने अच्छी तरीके से मोटा मोटा ही काट लिया है। आपको ध्यान रखना है कि अदरक को और प्याज को, टमाटर को सबको थोड़ा मोटा मोटा ही काटना है, यानी कि आपको इसको रफली ही चॉप कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने इसको मोटा मोटा काट लिया है और उसके बाद मैंने ले लिए हैं टमाटर। तो ये मेरे टेरेस गार्डन के टमाटर हैं, देखिए आप कितने अच्छे हैं। <laughs> तो इसी तरीके से मुझे गार्डनिंग का शौक़ है तो अब टेरेस गार्डन में टमाटर पकने लग गए हैं। तो सोचा कि क्यों ना आज इसकी शुरुआत चटनी से करी जाए तो इसको भी मैंने मोटा मोटा ही काट लिया है और उसके बाद मैंने ले लिया है एक पैन और पैन के अंदर डाल दिया है मैंने दो चम्मच उड़द की दाल डाली है, साथ ही में मैंने दो चम्मच इसमें चने की दाल डाली है और एक चम्मच मैंने इसमें जीरा डाला है। साथ में मैंने डाल दिया इसमें आठ से दस काली मिर्च डाली है, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। चटनी में अगर आप काली मिर्च का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इसमें एक बहुत ही अच्छा तीखापन होता है तो आपको इन सारे मसालों को अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेना है। फ्लेम को बिल्कुल लो फ्लेम पर रखना है, ज़्यादा फ्लेम अगर हाई रहेगा तो ये मसाले सीखने के बजाय जल भी जाते हैं। तो आपको बहुत सावधानी पूर्वक इनको सेक लेना है। और देखिए इस तरीके से सारे मसाले सीख जाने के बाद मैंने इसको रख दिया है साइड में, यानी कि ठंडा करने के लिए इसको साइड में रख दिया है। और तब मैंने दोबारा से पैन चढ़ाया है और उसके अंदर डाल दिया है मैंने सरसों का तेल। तो हम, मैं अधिकतर सरसों का तेल ही खाने में इस्तेमाल करती हूँ। आपकी चॉइस है, आप कोई सा भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही में मैंने जो लहसुन छीले थे वही लहसुन मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं और आपको ध्यान करना है कि ये लहसुन जलने नहीं चाहिए, यानी कि ज़्यादा ब्राउन नहीं होने चाहिए। और साथ में मैंने डाल दिया इसमें जो अदरक के टुकड़े मैंने काटे थे, उन अदरक को भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है और दोनों को बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनने के लिए चढ़ा दिया है, यानी कि इसको अच्छी तरीके से आपको सेक लेना है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ये जलने नहीं चाहिए। अगर थोड़ा सा भी लहसुन जल जाता है तो पूरी चटनी में फिर बहुत ही अलग टेस्ट आने लगता है। और उसके बाद मैंने जो प्याज काटे थे उस प्याज को हमको डाल देना है इसके अंदर और इसको भी मैं एक से दो मिनट तक चला लूँगी। आपको इसको ट्रांसलूसेंट बिल्कुल नहीं करना है, सिर्फ आपको एक से दो मिनट तक इसको भूनना है। और उसके बाद अब हम इसके अंदर डाल देंगे जो टमाटर हमने काटे थे, टमाटर भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। साथ ही में मैं इसके अंदर ऐड करूँगी ये मिर्ची है, जो लाल मिर्ची आजकल मार्केट में बहुत आ रही है।
इससे क्या होता है कि इस चटनी के अंदर बहुत ही अच्छा कलर आता है। ये तीखेपन के लिए काम नहीं आती है, लेकिन कलर के लिए बहुत अच्छी होती है। तो मैंने इसमें दो मिर्ची बारीक बारीक काट करके, यानी कि लंबी लंबी काट करके टुकड़ों में डाल दी है। साथ ही में मैंने इसके अंदर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है और उसके बाद मैंने इसमें तीखी वाली आधी चम्मच मिर्च डाली है, क्योंकि कलर के लिए तो मैंने ये जो मिर्च काट करके डाली थी वो कलर के काम में आएगी और तीखेपन के लिए हमारी ये वाली मिर्च काम में आएगी, यानी कि पिसी हुई मिर्च। और देखिए, अब मैंने इसको पाँच मिनट कवर करके पका लिया है और उसके बाद देखिए ये अच्छी तरीके से जैसा मुझे चाहिए था उसी तरीके से ये पकने लग गई है। तो अब इसके बाद मैं क्या करूँगी कि जो मसाले हमने रोस्ट किए थे, यानी कि चना दाल साथ में जीरा और काली मिर्च, उड़द की दाल, उनको भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। और अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके और वापस इसको कवर कर देंगे कम से कम पाँच से सात मिनट तक के लिए। फ्लेम का आपको ध्यान रखना है कि फ्लेम बिल्कुल लो फ्लेम पर होना चाहिए। फ्लेम ज़्यादा अगर हाई रहेगा तो ये चटनी के जो भी हमने डाला है सारे मसाले बहुत ज़्यादा जल जाते हैं। तो आपको फ्लेम का बिल्कुल ध्यान रखना है। और देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से गल चुकी है और मैंने इसको कर लिया है अब ठंडा। ठंडा होने के बाद हम क्या करेंगे कि ले लेंगे हम एक जार और जार के अंदर मैंने डाल दी है ये जो मैंने चटनी का पेस्ट तैयार किया था, यानी कि इन सारे मसालों को हम डाल देंगे जार के अंदर। और उसके बाद मैं क्या करूँगी कि मैंने पैन में इसमें थोड़ा सा लगा हुआ रह गया था तो पैन के अंदर डाल दिया मैंने थोड़ा सा पानी, यानी कि करीबन मैंने आधा कप पानी ले लिया है। और इस तरीके से जो भी मसाला हमारा पैन के अंदर लगा हुआ रह गया था तो मैंने सारे मसाले को पानी में एक जगह इकट्ठा करके और मैं डाल दूँगी इसको जार के अंदर। तो हमको क्या होगा कि अलग से एक्स्ट्रा पानी डालना नहीं पड़ेगा और ये पैन में जो मसाला लगा रह गया था ये भी काम में आ जाएगा। और उसके बाद मैं अब इसको कर लूँगी, ग्राइंड कर लूँगी। और देखिए कितना अच्छा ये हमारा पेस्ट बन के तैयार हुआ है, यानी कि हमारी चटनी कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। और इसका कलर भी बहुत अच्छा था, क्योंकि बहुत लोगों को ज़्यादा लाल चटनी देख करके डर लगता है कि अरे बाप रे, ये तो बहुत ज़्यादा तीखी है, तो इसमें बहुत ज़्यादा लाल भी नहीं रहेगी ये चटनी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो चटनी पिस चुकी है और मैं इसको कर दूँगी एक दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर दूँगी, क्योंकि अब हम इसमें लगाएँगे तड़का। तो मैंने सारी चटनी एक बर्तन में खाली कर ली है और मैंने फटाफट से चढ़ा दिया है एक चमचा और उसके अंदर डाल दिया मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल डाला है और उसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगी। तो जब तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए, यानी कि तेल के अंदर हल्का सा धुआँ उठना चाहिए, यानी कि तेल गर्म हो गया है, तो आधी चम्मच मैंने इसमें राई डाल दी है, यानी कि काली वाली राई जो होती है वो डाली है। और साथ ही में मैं इसके अंदर डालूँगी एक साबुत लाल मिर्च डालूँगी, लेकिन उसको मैंने दो से तीन टुकड़े कर लिए थे। तो देखिए तेल अगर ज़्यादा गर्म रहेगा तो मिर्च डालते ही जलने लग जाती है, तो मिर्च जलनी नहीं चाहिए, सिर्फ मिर्च फ्राई होनी चाहिए। और साथ में डाल दिए पाँच से सात करी पत्ते डाले हैं और इस तरीके से लगा दिए चटनी में तड़का और हमारी चटनी बन करके हो गई है बिल्कुल तैयार। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.